हेलो गाइस, मेरा नाम है keval lahariya। आज का वीडियो बारहवां सेट सिक्सटी सेवनवा वीडियो काफ़ी ज़्यादा important railway group D NTPC RRB सारे रेलवे के एसएससी और यूपीएससी एग्जाम के लिए। तो चलो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। फर्मवेयर, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का सहयोग होता है। फर्मवेयर का मतलब होता है हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर। द्विआधारी अंकन पद, अंकन पद्धति का प्रयोग सर्वप्रथम फ्रांसिस बेकन 1623 में किया गया था। द्विआधारित अंकन पद्धति का प्रयोग फ्रांसिस बेकन ने सर्वप्रथम किया था 1623 में। कंप्यूटर आंकड़ों में गलती को बग कहते हैं। कंप्यूटर आंकड़ों में गलती को कहते हैं बग। सर्वोदय योजना को 1950 में जयप्रकाश नारायण ने बनाया था। सर्वोदय योजना को 1950 में जयप्रकाश नारायण ने बनाया था। आईसीआईसीआई बैंक की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में ईस्वी सन में हुई थी। आईसीआईसीआई बैंक की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी सन में हुई थी। ग्रीनलैंड की खोज नानसेन ने की थी। ग्रीनलैंड की खोज की थी नानसेन ने। पृथ्वी से सूर्य की दूरी लगभग चौदह दशमलव अट्ठानवे करोड़ किलोमीटर है। पृथ्वी से सूर्य की दूरी है लगभग चौदह दशमलव अट्ठानवे करोड़। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है चंद्रमा। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। युवावस्था में नदी का मुख्य कार्यालय अपरदन है। युवावस्था में नदी का मुख्य कार्य है अपरदन। वृद्धावस्था में नदी का मुख्य कार्य निक्षेपण। वृद्धावस्था में नदी का मुख्य कार्य है निक्षेपण। वायुमंडलों को पांच भागों में बांटा गया है। वायुमंडलों को पांच भागों में बांटा गया है, जैसे कि ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर। इसकी भी एक अलग से वीडियो बनी है दोस्तों, वो जाके आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। उत्तरी अमेरिका में बहने वाली गर्म हवाएं ब्लैक रोलर कहलाती है। उत्तरी अमेरिका में बहने वाली जो गर्म हवा है वो ब्लैक रोलर कहलाती है। विषुववृत्तीय प्रदेश के वन सदाबहार या सेलवासा कहलाते हैं। विषुववृत्तीय प्रदेश के जो वन होते हैं सदाबहार या सेलवास कहलाते हैं। पिग्मी कांगो के घने जंगल की निवासी है। पिग्मी जो है कांगो के घने जंगल के निवासी है। भूमध्य सागरीय प्रदेश में वर्षा का योग 25 से 100 सेंटीमीटर होता है। भूमध्य सागरीय प्रदेश में वर्षा का योग 25 से 100 सेंटीमीटर होती है। विश्व का सर्वाधिक ठंडा स्थान बरखोयानस्क है। विश्व का सर्वाधिक ठंडा स्थान है बरखोयानस्क। एलिफेंटा पास उत्तरी श्रीलंका को दक्षिणी श्रीलंका से अलग करता है। एलिफेंटा जो पास है उत्तरी श्रीलंका को दक्षिण श्रीलंका से अलग करता है। सेट अड़सठ। मन्नार की खाड़ी भारत एवं श्रीलंका के बीच हिंद महासागर में है। मन्नार की खाड़ी कहाँ पे? भारत एवं श्रीलंका के बीच हिंद महासागर में। भारत की सर्वाधिक प्रदूषित नदी साबरमती है। भारत की जो सर्वाधिक प्रदूषित नदी है वो है साबरमती। समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा आइसोहाइट कहलाती है। समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा आइसोहाइट कहलाती है।
मीनाम्बकम हवाई अड्डा चेन्नई में अवस्थित है। मीनाम्बकम जो हवाई अड्डा है वो कहाँ पे अवस्थित है? चेन्नई में। किन्ना स्वामी अभयारण्य आंध्र प्रदेश में है। किन्ना स्वामी अभयारण्य कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। दस डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार के मध्य स्थित है। दस डिग्री चैनल जो है अंडमान और निकोबार के मध्य स्थित है। भारत के संविधान का स्वरूप अर्ध संघीय है। भारत के संविधान का स्वरूप है अर्ध संघीय। अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख बीसवें भाग में है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख बीसवें भाग में है। रेल, डाक व मुद्रा संघ सूची के प्रमुख विषय है। रेल, डाक व मुद्रा संघ सूची के प्रमुख विषय है। भारत का एक ही राष्ट्रपति होगा, यह अनुच्छेद बावन में कहा गया, अनुच्छेद बावन में कहा गया है। जम्मू कश्मीर का संविधान 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी सन को लागू हुआ था। मोहम्मद हिदायतुल्ला, मोहम्मद हिदायतुल्ला ऐसे राष्ट्रपति हुए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे। मोहम्मद हिदायतुल्ला जो थे ऐसे राष्ट्रपति बने जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश भी रह चुके थे। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक राष्ट्रपति बुला सकता है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक राष्ट्रपति बुला सकता है। उपराष्ट्रपति का वेतन संचित निधि से दिया जाता है। उपराष्ट्रपति का वेतन जो है संचित निधि से दिया जाता है। सेट उनसत्तर। राज्यसभा का सदस्य अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को सौंपता है। राज्यसभा का जो अध्यक्ष सदस्य है अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? उपराष्ट्रपति को। राज्यसभा का अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाता है। राज्यसभा का अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाता है। संघ शासित प्रदेशों से 20 प्रतिनिधि लोकसभा में चुने जाते हैं। संघ शासित प्रदेशों से 20 प्रतिनिधि लोकसभा में चुने जाते हैं। पहली बार 27 दिसंबर 1970 को, पहली बार 27 दिसंबर 1970 को कार्यकाल से पूर्व लोकसभा को भंग किया गया। कार्यकाल से पूर्व लोकसभा को भंग किया गया था। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष गणेश वासुदेव मालवणकर थे। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मालवणकर। समान वायुदाब को मिलाने वाली रेखा को आइसोबार कहते हैं। समान वायुदाब को मिलाने वाली रेखा को कहते हैं आइसोबार। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 26 जनवरी 1950। भारत के प्रथम सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, भारत के प्रथम सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश हरिलाल जे कानिया थे। हरिलाल जे कानिया थे।
संसद के दोनों सदनों में प्रत्येक बैठक के प्रारंभ के एक घंटे का काल प्रश्नकाल कहलाता है। संसद के दोनों सदनों में प्रत्येक बैठक के प्रारंभ एक घंटे का काल प्रश्नकाल कहलाता है। राज्य विधानमंडल के उच्च सदन को विधान परिषद कहते हैं। राज्य विधानमंडल के उच्च सदन को विधान परिषद कहते हैं। राज्यपाल सदस्य संख्या एक बटे छः सदस्यों को विधान परिषद में मनोनीत करता है। राज्यपाल सदस्य संख्या का मतलब राज्यपाल जो होता है सदस्य संख्या का एक बटा छः सदस्यों को विधान परिषद में मनोनीत करता है। विधान परिषद को कभी नहीं भंग किया जा सकता। विधान परिषद कभी भी भंग नहीं की जा सकती। फ्यूज तार का गलनांक कम होता है, मतलब कि जल्दी से वो पिघल, थोड़ा भी ज़्यादा करंट जाए तो वो जल्दी से पिघल जाता है। सेट सत्तर। वर्तमान में भारत में कुल चौबीस उच्च न्यायालय अभी थे, अभी हो गए टोटल छब्बीस उच्च न्यायालय। चुनाव आयोग का एक स्वतंत्र संवैधानिक संस्था है। चुनाव आयोग एक स्वतंत्र संवैधानिक संस्था है। संघ लोक सेवा तथा राज्य लोक सेवा आयोग का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। संघ लोक सेवा तथा राज्य लोक सेवा का आयोग का कार्यकाल होता है छह वर्ष का। वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी सन में किया गया था। वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में ईस्वी सन में किया गया था। झंडे में अशोक चक्र का रंग गहरा नीला है। अशोक चक्र का रंग है गहरा नीला। राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा 24 जनवरी 1950 ईस्वी सन को स्वीकार किया गया था। राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा 24 जनवरी 1950 ईस्वी सन को स्वीकार किया गया। सर्वप्रथम राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को अठारह सौ छियानवे ईस्वी सन के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। सबसे पहले राष्ट्रगीत गाया गया था वंदे मातरम अठारह सौ छियानवे को ईस्वी सन के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में। राष्ट्रगीत जो है हमारा दोस्तों, सॉरी राष्ट्रगान जो है जनगण मन, ये सदा लोकसभा सदन शुरू होने से पहले और राष्ट्रगीत वंदे मातरम लोकसभा अधिवेशन खत्म होने के बाद गाया जाता है। संविधान सभा ने तिरंगे को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। इसके डिजाइन जो है दोस्तों थ्री इस टू टू का इसका रेशियो है। पिंगली वै पिंगली वेंकैया ने इसका डिजाइन बनाया, पिंगली वेंकैया ने इसका डिजाइन बनाया। और हमारे भारत का जो गीत है, झंडा गीत, वो है विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। शक संवत का प्रथम महीना चैत एवं अंतिम फाल्गुन, पहला चैत महीना और अंतिम महीना है फाल्गुन। पशु राष्ट्रीय पंचांग को 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को लागू किया गया था। राष्ट्रीय पंचांग को 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे।
संगीत नाटक अकादमी की स्थापना, संगीत नाटक अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी सन में हुई थी। स्वतंत्र भारत के थल सेना के प्रथम भारतीय जनरल थे के एम करियप्पा। स्वतंत्र भारत के थल सेना के प्रथम भारतीय जनरल थे के एम करियप्पा। स्वतंत्र भारत ने स्वतंत्र भारत के नौसेना के प्रथम कमांडर, स्वतंत्र भारत के नौसेना के प्रथम commander vice admiral R D Katari थे, vice admiral R D Katari. स्वतंत्र भारत के प्रथम वायुसेना के general air marshal Ashutosh Mukherjee थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम वायुसेना के general air marshal Ashutosh Mukherjee थे। सेट इकहत्तर। भारत रत्न से विभूषित प्रथम महिला श्रीमती इंदिरा गांधी थी। भारत रत्न से विभूषित पहली महिला थी इंदिरा गांधी, घर का ही था दोस्तों इनके पीएम खुद जो थी। तो विश्व का सबसे गर्म स्थान था अल अजीजिया, लीबिया अफ्रीका में। विश्व का सबसे गर्म स्थान है अल अजीजिया, लीबिया अफ्रीका में। भारत का सबसे बड़ी जनजाति समुदाय है गोंड। भारत की सबसे बड़ी जो जनजाति समुदाय है वो है गोंड। प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय मुंबई में स्थित है। प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय कहाँ पे? मुंबई में। दस डाउनिंग स्ट्रीट लंदन में है। दस डाउनिंग स्ट्रीट कहाँ पे? लंदन में। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी न्यूयॉर्क में अवस्थित है। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ पे अवस्थित है? न्यूयॉर्क में। अर्धगंगा के नाम से कावेरी नदी को जाना जाता है। अर्धगंगा के नाम से कावेरी नदी को जाना जाता है। धान की डलिया छत्तीसगढ़ को कहा जाता है। धान की डलिया किसे कहा जाता है? छत्तीसगढ़ को। भारत का बिस्मार्क के नाम से सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है। भारत के बिस्मार्क सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन्हीं के नाम पे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनी है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी इन्हें लौह पुरुष के नाम से जाना जाता था। ये थे गुजरात के। संयुक्त और भारत के पहले गृह मंत्री थे स्वतंत्र भारत के। संयुक्त राष्ट्र संघ की व्यवस्थापिका सभा महासभा है। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो व्यवस्थापिका सभा होती है दोस्तों मैनेजमेंट की, उसका नाम है महासभा। संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यपालिका सुरक्षा परिषद को कहा जाता है। इसके पांच देश स्थायी सदस्य होते हैं। पांच देश स्थायी सदस्य होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय I C J Indian court of justice, ये यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का एक अंग है दोस्तों। में न्यायाधीशों की संख्या होती है पंद्रह तथा कार्यकाल होता है नौ वर्ष का। पंद्रह न्यायाधीश नौ साल के लिए कार्यरत होते हैं। विश्व मौसम विज्ञान संघ वर्ल्ड सॉरी विश्व मौसम विज्ञान संघ वर्ल्ड, अब एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट हो गया और ऑर्गेनाइजेशन कुछ तो भी, ये भी संयुक्त राष्ट्र का एक ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों। की स्थापना हुई थी 19 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन में, 19 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन में।
हिजरी संवत का संबंध हजरत मोहम्मद साहब से है। हिजरी संवत का संबंध है हजरत मोहम्मद साहब से। कालीबंगा के मकानों में कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया था। कालीबंगा के मकानों में कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया था। सेट बहत्तरवा। वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता थी। वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता थी। सामदेव को गीतों के रूप में गाया जाता है। सामवेद को गीतों के रूप में गाया जाता है। स से संगीत, संगीत के लिए फेमस है। पाटलिपुत्र की स्थापना उदयन ने की थी। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? उदयन ने। महापद्मानंद नंद वंश के संस्थापक थे। महापद्मानंद जो थे नंद वंश के संस्थापक थे और उनके आखिरी जो राजा गद्दी पर बैठे थे उनका नाम था धनानंद। धनानंद इन्हें हराया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। इन्हें हराया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। मदद की, मदद की थी इनकी चाणक्य ने। चाणक्य का नाम था एक कौटिल्य भी था। इनके गुरु थे चाणक्य। चाणक्य का नाम था कौटिल्य। अशोक का नाम अशोक मॉस्की अभिलेख से मिलता है। अशोक का नाम अशोक था, ये कहाँ से मिलता है? मॉस्की अभिलेख से। अशोक के स्तंभ का पता सर्वप्रथम टिफेंथलर ने 1750 में लगाया था। टिफेंथलर ने 1750 में लगाया था। गौतमी पुत्र शतकर्णी सातवाहन वंश का शासक था। गौतमी पुत्र, गौतमी का पुत्र जो था शतकर्णी सातवाहन वंश का शासक था। अश्वघोष कनिष्क का दरबारी राजकवि था। अश्वघोष कनिष्क का दरबारी राजकवि था। इलाहाबाद प्रशस्ति के लेखक हरिषेण थे। इलाहाबाद प्रशस्ति के लेखक थे हरिषेण। हर्षवर्धन ने 41 वर्ष तक, हर्षवर्धन ने 41 वर्ष तक शासन किया तथा उसका शासनकाल छह सौ सैंतालीस ईस्वी सन में समाप्त हुआ। इब्ने बतूता मोरक्को का, इब्ने बतूता मोरक्को का निवासी था, जिसने मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत का भ्रमण किया था। मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत का भ्रमण किया था। किसने? इब्ने बतूता ने। नटराज की मूर्तियां चोल काल की है। नटराज की मूर्तियां है चोल काल की। पुलकेशिन, पुलकेशिन दो का दरबारी कवि रवि कीर्ति था। पुलकेशिन दो का दरबारी कवि रवि कीर्ति था। सिद्धार्थ को ज्ञान 35 वर्ष की अवस्था में प्राप्त हुआ। सिद्धार्थ को ज्ञान 35 वर्ष की अवस्था में प्राप्त हुआ था। 12 वर्ष के कठोर तपस्या के बाद महावीर को ज्ञान प्राप्त हुआ था। 12 वर्ष के कठोर तपस्या के बाद महावीर को ज्ञान प्राप्त हुआ था। भारत पर आक्रमण करने वाला, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था मोहम्मद बिन कासिम। पहला मुस्लिम आक्रमणकारी था, आक्रमणकारी जिसने भारत पर आक्रमण किया था वो था मोहम्मद बिन कासिम। तो इसी के साथ ये वीडियो हमारा खत्म हो दोस्त होता है दोस्तों। बारहवां वीडियो था ये। मिलते हैं तेरहवें वीडियो में नए पार्ट के साथ, नए जोश के साथ। धन्यवाद।